हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइज़, आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं आ, कि आपके पर्सन के दिल में क्या चल रहा है अभी इस वक्त। इस टॉपिक पे हम लोग आज की अपनी ये रीडिंग देखने वाले हैं। सो I hope reading आप सबके साथ रेजोनेट करेगी। सो गाइज़, मैं कार्ड्स को चेंज कर रही हूँ क्योंकि आ, कुछ लोगों को आ, जो है ना वो कार्ड्स समझ में नहीं आते। सो मैंने सोचा कि चलो ये कार्ड्स जो है ना सबको समझ में आते हैं। सो मैं आज इस कार्ड से ही रीडिंग करूँगी क्योंकि ये कार्ड सबके फेवरेट हैं और मेरे भी। <laughs> ठीक है, तो आज होली आप लोगों की अच्छी रही होगी। बहुत सारे लोग होली में जो है ना आज सेलिब्रेट कर रहे थे आप लोग। सो चलिए अब देखते हैं, थक गए होंगे आप लोग भी। देखते हैं कि आपके पर्सन के दिल में क्या चल रहा है, क्योंकि अभी उनको शांति मिली होगी, होली खेल कर आए होंगे, आप भी खेले होंगे, शांति तो मिली होगी, है ना। तो चलो देखते हैं कि आ, उनके दिल में क्या चल रहा है अभी इस वक्त, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं रीडिंग को। Please universe please guide me, please guide me, please universe please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पर्सन के दिल में क्या चल रहा है, please guide me. So first card है मेरे पास नाइन ऑफ पेंटिकल्स का। ओके, और कार्ड देखते हैं, यहाँ रखते हैं कार्ड्स को। Please guide me. Okay, कभी कभी कार्ड्स जो है ना ज़्यादा गिर जाते हैं। Please guide me, please guide me. The moon, okay, please guide me, please universe please guide me. Okay, so यहाँ पे कार्ड आया है king of pentacles. Okay, nine of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, और यहाँ पे the moon का कार्ड है। चलिए देखते हैं और क्या चल रहा है उनके दिल में। The world, hmm, okay, please guide me. Okay, three of cups, बहुत ही खूबसूरत सा कार्ड आ रहा है, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स आ रहे हैं। Wow, nice. चलिए दूसरे डेक से हम कार्ड निकालेंगे, ठीक है। दूसरे डेक से भी कार्ड निकाल लेते हैं, उसके बाद हम चीज़ों को देखते हैं, ठीक है। यहाँ the hierophant का कार्ड है, bottom of the deck. Okay, so यहाँ पे मैंने आपको साइन बता दिया है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है हमारे पास, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन तो है ही, ठीक। सो मैं कार्ड को I think इधर रखती हूँ ताकि कार्ड्स आपको बहुत अच्छे से दिखे, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं उनके दिल में क्या चल रहा है अभी इस, ठीक है, आपके लिए। <coughs> Please guide me.
सो, uh, यहाँ पे मुझे कुछ लोगों का ये दिख रहा है ना कि अभी uh, कुछ लोग जो है नो कांटेक्ट सिचुएशन में हैं, काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं। कुछ लोग Tarot कार्ड रीडर से रीडिंग भी ले रहे हैं। Okay, seven of pentacles, nine of pentacles के नीचे seven of pentacles. Okay, Taurus Virgo Capricorn again, यहाँ पे टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन जो है स्ट्रॉन्ग साइन है मेरे पास, ठीक है। ओके, और देखते हैं cards, please guide me. Four of pentacles, again Taurus Virgo Capricorn, Taurus Virgo Capricorn ही यहाँ पे स्ट्रांग है। आपके पर्सन का टॉरस वर्गो और कैप्रिकॉन साइन हो सकता है या आपका हो सकता है। टेन ऑफ कप्स, ओके, तो यहाँ पे कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस अगेन है। ऐसे the world का कार्ड है तो मेरे पास सारे ही कार्ड्स हैं। Knight of cups, okay, again Cancer Scorpio Pisces, eight of cups, Cancer Scorpio Pisces, ठीक है। चलो यहाँ पे जो है स्पेशल साइन मैंने आपको बता ही दिया है। नाइन ऑफ कप्स का card bottom of the deck, wow. So यहाँ पे जो कार्ड्स हैं ना गाइज, यहाँ पे जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं, uh, जैसा कि आप लोग देख रहे हो कार्ड्स में, ठीक है, यहाँ मुझे ये दिख रहा है ना आपके पर्सन के दिल में क्या चल रहा है अभी इस वक्त। तो यहाँ पे तो मैं देखूँ तो आपके पर्सन काफ़ी कुछ सोच रहे हैं अपने रिलेशनशिप के बारे में। देख रहे हो यहाँ पे इनको ऐसा लग रहा है कि मैंने शायद यहाँ पे गलती की है, या कहें तो आपके बारे में बहुत ज़्यादा यहाँ पे डीपली इनके दिल में चल रहा है कि इस रिलेशनशिप में क्या कुछ कमी रह गया और जिसकी वजह से मुझे जो है इस रिलेशनशिप का रिज़ल्ट अभी तक नहीं मिला। रिज़ल्ट का मिलने का मतलब यही है कि शायद अभी आप लोग बहुत सारे लोग जो है नो कांटेक्ट में हो और मैनिफेस्ट कर रहे हो अपने पर्सन को। सो आपके पर्सन जो है यहाँ पे अट्रैक्ट हो रहे हैं आपकी तरफ। मैनिफेस्टेशन जो टेक्निक है आपकी बहुत अच्छी काम कर रही है, आपकी दुआएं जो है यहाँ पे असर कर रही हैं। सो यहाँ पे जो कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार दिख रहा है कि अब वो आपके पर्सन जो है आज शायद आपने सोशल मीडिया पे पिक वगैरह भी अपलोड की है जो कि आपके पर्सन यहाँ पे देख रहे हैं बहुत ही अच्छे से। यहाँ पे आप उसमें बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं, बहुत ही अच्छा सा खूबसूरत सा ड्रेस है आपका, आपके बाल खुले हैं ना, तो यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिख रही हैं आज जो आपने पिक अपलोड की है या कुछ दिनों पहले जो पिक अपलोड की है, ठीक है। सो आपके पर्सन उसको देख रहे हैं और बहुत ही जो है ना एनर्जेटिक फील कर रहे हैं, ठीक है। बहुत यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि इनके दिल में क्या चल रहा है। तो मैं ये देखूं तो मुझे लगता है कि आपके पर्सन के सामने कुछ ऐसा है जो दिखने में छोटा है लेकिन उनको बड़ा दिख रहा है, ठीक है। कहें तो एक छोटा सा इशू होता है ना, छोटी कहते हैं कि राई का पहाड़ बनाना, है ना, तो शायद वो कुछ चीज़ें हुई हैं आप दोनों के बीच में जिसको लेकर के आपके पर्सन के दिल में चल रहा है कि क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए, है ना, क्या सही रहेगा, है ना। सो आपके पर्सन के दिल में मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आ, उस चीज़ के बारे में सोच रहे हैं जो चीज़ें कुछ छुपी हुई हैं, मतलब कि कुछ सच है जो कि यहाँ पे आप दोनों के बीच में छुपा है, है ना। यानी कि आपके पर्सन को झूठ पता है, क्या रियलिटी है क्या सच है यहाँ पे पता नहीं चला है। सो आपके पर्सन के दिल में यही चल रहा है कि यहाँ पे कुछ तो है ऐसा, कुछ तो है ऐसा जो कि मुझे नहीं दिख रहा है, ठीक है। सो आपके पर्सन कहीं ना कहीं उस चीज़ को खोजने की कोशिश कर रहे हैं। I think misunderstanding की वजह से आप दोनों का रिलेशन ख़राब हो गया था या हो गया है, है ना। तो यहाँ पे मैं ये देखूँ और यहाँ जो कार्ड्स हैं वो बता रहे हैं कि यहाँ पे आपके पर्सन यही सोच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे किंग है, किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। जिस तरह के आपने कपड़े पहने हैं उस तरह के आपके पर्सन ने भी कपड़े पहने, देख रहे हो आप लोग कार्ड्स में, ये देखो, ठीक है। ये जो ड्रेस है इनकी यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे भी ये पर्सन मुझे काफ़ी ये दिख रहे हैं कि काफ़ी स्मार्ट है ना। और ये इन्होंने भी कोई ना कोई पिक अपलोड की है जिसको आप देख रहे हो सोशल मीडिया पे, देखने की कोशिश कर रहे हो। कुछ ना कुछ तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आप, आप जो है इनको भी स्टक कर रहे हो और आपके पर्सन भी स्टक कर रहे हैं। सो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है अभी आपके बारे में सोच रहे हैं। <laughs> सोचने का मतलब यही है कि UNKE DIL MEIN CHAL RAHA HAI आपसे मिलने का। यहाँ पे कुछ, यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि कुछ यहाँ पे बिजनेस से रिलेटेड भी मुझे लगता है कि आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, स्टडी से रिलेटेड हो, काम, कुछ कुछ तो यहाँ पे है कि जिसको, जिसके बहाने से ये पर्सन मिलने की कोशिश करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे मुझे ये भी चल दिख रहा है कि आपके पर्सन के दिल में ये चल रहा है कि जैसे होता है ना कि हमारा कनेक्शन जो होता है यूनिवर्स की तरफ से होता है, डेस्टिनी की तरफ से होता है, और हम डेस्टिनी पे भरोसा करें तो बहुत कुछ हमें मिल सकता है, ठीक है, बहुत कुछ, है ना। तो यहाँ पे मुझे कार्ड्स यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन के दिल में आगे बढ़ने के बारे में ये सोच रहे हैं, मतलब आपके साथ सेलिब्रेशन, यहाँ पे सेलिब्रेशन का कार्ड है, ठीक है। तो आपके पर्सन के दिल में चल रहा है आपके साथ सेलिब्रेशन करने का, थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है आप दोनों के बीच में, ठीक है। और देखो यहाँ पे मुझे लगता है कि कुछ इन आपके दोस्त के फ्रेंड्स भी हैं जो कि आप दोनों के बीच में काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करते हैं, बहुत कुछ करते हैं आप दोनों को अलग करने के लिए। यहाँ पे बहुत कुछ किया जाता है उन दोनों के आ, वो सारे जो फ्रेंड्स हैं आपके पर्सन के, वही लोग यहाँ पे बहुत कुछ करते हैं, यानी कि मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट क्रिएट करते हैं। तो उसके लिए आपके पर्सन के दिल में चल रहा है कि देखो जो हुआ वो हो गया, ठीक है, अब आगे हमारा फ्यूचर हमारे हाथ में है। इसलिए आपके पर्सन यहाँ पे मुझे लगता है कि Tarot card reading देखते हैं या फिर Tarot card reading करवा रहे हैं, एस्ट्रोलॉजर से मिल रहे हैं, उनसे बातें कर रहे हैं, इनके दिल में ये चल रहा है। मुझे लगता है कि ये कहीं अपॉइंटमेंट लेने के बारे में भी जो है ना यहाँ पे ये आ, इनके दिल में चल रहा है कि अपॉइंटमेंट लेते हैं और अपॉइंटमेंट के बाद जो है ना यहाँ पे चीज़ों को डिस्कस करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है, यहाँ मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके जो पर्सन है, एट ऑफ कप्स का कार्ड है, आपके पर्सन जो है यहाँ आ, इनके दिल में ये चल रहा है कि शायद आप मूव ऑन हो गए हो, या कहें तो आप इनसे बात नहीं करना चाहते हो अभी करंट में, ठीक है। इनको ऐसा फील हो रहा है या इनके दिल में ऐसी थिंकिंग आ रही है, चल रहा है इनके माइंड में, दिल में, है ना। तो यहाँ पे चीज़ें हैं कि शायद आप इनको तवज्जो नहीं देते हो, या फिर कहें तो आप इन इनसे परेशान होकर के कहीं ना कहीं अपने आप को वो प्यार है, वो प्यार को छोड़ के जो है ना आप आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है, यहाँ मुझे ये भी दिख रहा है कि आ, आपके पर्सन जो है बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालने के बारे में। लेकिन एफर्ट्स डालने से पहले ये इनके माइंड में ये भी आ रहा है, इनके दिल में ये भी चल रहा है कि शायद मैं जो एफर्ट्स डालने के बारे में सोच रहा हूँ उसका रिज़ल्ट पूरा मुझे ना मिले, ठीक है, उसमें कोई ना कोई कमी रह जाएगी मुझे जहाँ तक लगता है। और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके पर्सन के दिल में ये भी चल रहा है कि मुझे अब उसको खोना नहीं है, फोर ऑफ पेंटिकल्स है, तो मुझे अब उसको खोना नहीं है। कैसे इन्होंने प्रोटेक्ट किया हुआ है, देख रहे हो इन्होंने अपना पर्स जो है ना किस तरह से प्रोटेक्ट किया हुआ है, है ना। सो ऐसे ही आपके पर्सन जो है ना अब आपको खोना नहीं चाहते हैं, यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है। और इनके दिल में यही चल रहा है कि अगर हम दोनों का पैचअप हो जाता है फिर से, ठीक है, हम दोनों अगर बात करने लगते हैं फिर से, तो हम दोनों का रिलेशन आगे भी जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन यही इनके दिल में चल रहा है कि अब मुझे उसको नहीं खोना है, ठीक, उसको मुझे अपने साथ, अपने पास, अपने दिल के करीब रखना है, ठीक। और यहाँ पे टेन ऑफ कप्स की भी एनर्जी है जो कि मुझे बता रही है कि आपके जो पर्सन है आपके जो पार्टनर हैं यहाँ पे आपके साथ वो हसीन पल के सपने भी देख रहे हैं, इनके दिल में ये भी चल रहा है कि हाँ हम दोनों आएंगे इस रिलेशनशिप में। देखो यहाँ पे तो यही दिख रहा है कि यहाँ पे अबंडेंस, यहाँ पे खुशियाँ है ना, आपके पर्सन के दिल में ऐसी फीलिंग है कि हाँ अब हम दोनों को दूर नहीं रहना चाहिए, अब हम दोनों को पास में आना चाहिए, हम दोनों को अपना रिलेशनशिप आगे ले जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है कार्ड्स बता रहे हैं कि अब आपके पर्सन ने एक डिसीज़न लिया है एक्शन लेने का, ठीक है। कहीं ना कहीं आपकी ये जो विश है, आपका जो ये सपना है, या कहें तो आपकी जो मैनिफेस्टेशन है यहाँ पे कंप्लीट होने वाली है, ठीक है। आपने जो दुआएं मांगी है, इतना स्ट्रगल किए हो, अपने दिन रात अपने इस पर्सन के, के लिए आपने खोया है, तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि वो, वो चीज़ ख़त्म, ठीक है, वो चीज़ ख़त्म यहाँ पे। अब ये मुझे यही दिख रहा है कि हाँ अब आपके पर्सन जो है यहाँ पे अपनी विश को फुलफ़िल कर रहे हैं, फुलफ़िल कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि आपकी विश भी फुलफ़िल हो रही है और इनकी भी विश फुलफ़िल हो रही है, यानी कि आप दोनों की ही विश है, आप दोनों का रियूनियन हो, आप दोनों की शादी हो, है ना, आप दोनों के आ, का परिवार हो, फैमिली हो, है ना। यहाँ पे फोर ऑफ कप्स का कार्ड है, यानी कि आप देख रहे हो यहाँ पे आपके, आप यहाँ पे सोच रहे हो, आपके पर्सन भी जो है ना, इनके दिल में यही चल रहा है कि हाँ मेरा पर्सन भी सोच रहा होगा। देखो क्या है कि चाहत तो दोनों तरफ से होती है, है ना, चाहत तो दोनों तरफ से है, एक आपके तरफ से, एक आपके पर्सन की तरफ से, दोनों तरफ से चाहत है। और यहाँ मुझे यही दिख रहा है कि फोर ऑफ कप्स की एनर्जी यही बता रही है कि आपके पर्सन के दिल में यही चल रहा है कि शायद मैंने गलती की है और उसका अफसोस है इनको, ठीक है, उस अपॉर्चुनिटी का अफसोस है कहें तो। इस वजह से इस पर्सन का ये देख रहे हो फाइव ऑफ सॉर्ड्स, है ना, अपने आप को ब्लेम करना, पास्ट की चीज़ों को लेकर के इनके दिल में इस कदर चल रहा है कि ये अपने आप को जो है ना यहाँ ये मिसअंडरस्टैंडिंग क्यों हुई, किस लिए हुई और नहीं होनी चाहिए थी, है ना। सो इस बात का इनको अफसोस है, ठीक है, मिसअंडरस्टैंडिंग, क्योंकि ये पर्सन आपसे यहाँ पे लव करते हैं। तो यहाँ पे मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पर्सन के दिल में आपके लिए काफ़ी अट्रैक्शन, काफ़ी प्यार यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, प्यार है, अट्रैक्शन है, यहाँ पे हर एक चीज़ मुझे दिख रहा है, ठीक है, हर एक चीज़, ठीक। और आपके पर्सन के दिल में ये भी है कि हाँ मैं मिलूँ यहाँ पे, क्योंकि देख रहे हो एक दूसरे से कितना इन दोनों को लव है, है ना। यहाँ पे शिव पार्वती, है ना, शिव पार्वती की जोड़ी, है ना। तो आपके पर्सन के दिल में कहीं ना कहीं ये तो ज़रूर है कि आप, आपका जो जोड़ा है, आप दोनों का जो कनेक्शन है वो सोलमेट कनेक्शन है, ट्विन फ्लेम है।
क्योंकि यहाँ पे आप दोनों चाह के भी अलग नहीं हो पाते हो, कुछ ना कुछ तो कनेक्शन है, आपको तो पता ही चल रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे द सन का कार्ड है, एकदम से यहाँ पे आपके पर्सन जो है यहाँ अपने रिलेशनशिप में यहाँ चाहते हैं कि हाँ सारी चीज़ें क्लियर हो और हम दोनों फिर से साथ में आए। तो यहाँ पे इनके दिल में क्या चल रहा है, इनके दिल में चल रहा है आपके साथ रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने का, ठीक है, आगे ले जाना है इस पर्सन को अपना ये रिलेशनशिप, यहाँ पे इनको छोड़ना नहीं है, ठीक है। सो इनके दिल में ये चल रहा है। और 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 देख लेते हैं रोमांस एंजल ऑरेकल कार्ड से भी देख लेते हैं कि इस पर्सन के दिल में क्या चल रहा है। सो चलो देखते हैं। Please guide me, please guide me, please guide me. Trust. So यहाँ पे मुझे लगता है कि शायद आप लोग दो आप लोग दोनों में ट्रस्ट इश्यूज थे जिसको लेकर के आपके पर्सन जो है यहाँ पे टेंशन ले रहे थे, या कहीं तो सिचुएशन जो है यहाँ पे आ, सच नहीं आ, दिख रहा था। मैंने पहले भी कहा कि यहाँ पे कुछ जो है ना सच छुपा हुआ था, ठीक है। सो अब मुझे यही दिख रहा है कि अब आपके पर्सन ट्रस्ट करने लगे हैं कि क्या सच है। देखो सच कभी छुपता नहीं है, है ना। तो यहाँ पे आपके पर्सन के सामने कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से यहाँ सच आया है और यहाँ पे ये पर्सन जो है आ, ये दिख रहा है कि आपके तरफ जो है ना ये ट्रस्ट करने लगे हैं। इनके दिल में चल रहा है कि हाँ मुझे ट्रस्ट करना चाहिए उस पर और मुझे इस रिलेशनशिप के लिए आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है। सो, और देखते हैं, वाह, रोमांटिक फीलिंग्स। सो आपके लिए इनके दिल में रोमांटिक फीलिंग्स हैं, ऑफ कोर्स ये लव करते हैं आपसे, तो रोमांटिक फीलिंग्स तो आएंगी ही आएंगी, ठीक है। इनके देखो क्या होता है कि हम जिससे प्यार करते हैं उसके लिए फीलिंग्स तो आती ही हैं, है ना। तो वही है कि आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं और उनके दिल में फीलिंग्स हैं आपके लिए, बहुत अच्छी बात है। सो इंगेजमेंट, वाओ। सो यहाँ पे कार्ड ये बता रहे हैं कि आपके पर्सन जो है अब यही सोच रहे हैं कि अपने रिलेशनशिप को एक नेक्स्ट स्टेप पे लिया जाए, इंगेजमेंट की जाए, मैरिज की जाए, <laughs> ठीक है। सो आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा होपफुल हो रहे हैं इस रिलेशनशिप को लेकर के, इसलिए मुझे लगता है कि ये किसी एस्ट्रोलॉजर से या फिर किसी Tarot कार्ड रीडर से अपॉइंटमेंट ले रहे हैं, मिल रहे हैं, बातें कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे मुझे कुछ ये दिख रहा है कि इनके दिल में यही चल रहा है, कुछ प्लानिंग वगैरह भी चल रहा है प्रपोज़ल का। ओके, पैशन का कार्ड है यहाँ पे। सो आपके पर्सन यहाँ पे काफ़ी पैशनेट हैं आपके लिए। आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, ये इस रिलेशनशिप को आगे ले जाना चाहते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो कार्ड्स बता रहे हैं कि ये इस रिलेशनशिप के बारे में इतना सोच रहे हैं, इतना ट्रू थिंकिंग है इनका कि मतलब कि क्या बताया जाए, है ना। होता है ना कि कुछ चीज़ें होती हैं जो एक्सप्लेन करने लायक नहीं होती हैं, ठीक है। सो वही मुझे कार्ड्स में दिख रहा है, ठीक।
Okay, very soon. So मुझे लगता है कि बहुत ही क्लियर डिसीज़न लेने वाले हैं आपके पर्सन आपके लिए, बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। और यहाँ पे क्लियर डिसीज़न यही दिख रहा है मुझे कि ये जो चीज़ें हैं आप दोनों के बीच में, ये बहुत जल्द होने वाली है, बहुत ही जल्द आप दोनों का रिलेशन मुझे लगता है कि आ, सही होने वाला है, ठीक है। और it is safe for you to love. तो यहाँ पे जो है कार्ड्स बता रहे हैं कि ये सेफ़ है आपके लिए, ठीक है, ये सेफ़ है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पर्सन आपकी ज़िंदगी में आते हैं तो आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचना कि रिलेशनशिप जो है यहाँ पे यहीं तक था या फिर आ, नहीं ये मेरा साथ नहीं देगा या एंड ऑल, है ना। होता है ना कि हाँ हम अपने पर्सन को लेके काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं कि अरे ये आया है फिर जाएगा, है ना, तो होता है। तो यहाँ पे यही कार्ड्स बता रहे हैं कि आप जो है ना अपना दिल खोल के रखो, अपना माइंड खोल के रखो। देखो यहाँ पे जो भी होगा अच्छे के लिए होगा, ईश्वर जो भी करेंगे आपके भलाई के लिए करेंगे। और ईश्वर में आस्था रखो, मैं तो कहूँ कि ईश्वर में आस्था रखो क्योंकि उससे बड़ा और कोई नहीं होता। वो ऊपर वाला है ना, हमारा भला बुरा सब जानता है वो, और उससे अच्छा कोई नहीं जानता। देखो आज हमारे साथ जो चीज़ें होती हैं, हमें लगता है कि यार हम ही हैं जिसके साथ ही हमारे साथ ही क्यों होता है, मेरे साथ ही ये धोखा क्यों होता है, मैं जिससे प्यार करता हूँ, मैं जिससे प्यार करती हूँ, वो मेरे ज़िंदगी से दूर क्यों चला जाता है। आ, होता है ना, आप लोग सोचते हो ना। तो देखो उसमें भी कुछ ईश्वर की छुपी हुई होती होती है, उसमें भी उसका कुछ ना कुछ जो है ना यहाँ इंटेंशन छुपा रहता है, कुछ ना कुछ तो वो ज़रिया है ना जिससे वो आपको सिखा रहा है। अब वो आपको ऐसे आके तो बता नहीं सकते ना ईश्वर, तो आपको कोई ना कोई इंडिकेशन ज़रूर देते हैं, ठीक है। तो उससे हमें सीखनी चाहिए। देखो हमसे हमारे साथ जो बुराई होती है, ठीक है, और उसमें अच्छाई भी होती है, तो उस अच्छाई को हम छोड़ के सिर्फ बुराई को ही देख पाते हैं। तो आप लोग कोशिश करना कि हाँ उसके पीछे ईश्वर क्या चाहते हैं, गॉड मुझसे क्या चाहते हैं, है ना, ये देखो वो क्या मुझे सिखाना चाहते हैं, ये देखो, ठीक है, ये ज़रूरी है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है यहाँ पे आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके लिए एक्शन लेना चाहते हैं, आपसे जो है आगे रिलेशन को कंटिन्यू करना चाहते हैं, ठीक है। सो इनके दिल में यही चल रहा है आपके लिए। तो रीडिंग को अब हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मैंने कहा था कि रात वाली रीडिंग मिलेगी, मिली रात वाली रीडिंग आपको। और कल सुबह एंजल गाइडेंस ज़रूर देखना। आप लोग एंजल गाइडेंस नहीं देखते हो, बहुत बुरी बात है। एंजल गाइडेंस देखो ताकि आपको हर एक सिचुएशन में आपको रास्ता पता चल सके, ईश्वर की गाइडेंस मिल सके, ठीक है। और ईश्वर की गाइडेंस मिलेगी तो इससे अच्छा है और क्या है, और कौन है हमें बताने वाला कि हमारे लिए सही रास्ता क्या है, है ना। सो, मैं कहूँगी कि आप लोग को एंजल गाइडेंस भी देखनी चाहिए एज you wish. सो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, सुबह वाली रीडिंग में angel guidance. Thank you so much, bye.